एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं कि सर आ, जो है मुझे जल्दी समझ में नहीं आता, यानी कि एक बार हमने पढ़ाई कर लिया तो तुरंत से समझ में नहीं आता। बिल्कुल ये सही बात है, जल्दी समझ में किसी को नहीं आता है। हर किसी को एक बार पढ़ने से समझ में नहीं आता है, किसी को दस बार पढ़ने में समझ में आता है। तो क्या होते हैं बच्चे, अगर पढ़ना जो मतलब एक बार उन्होंने पढ़ा और उनको समझ में नहीं आया तो उनको लगता है कि वो बच्चे तेज़ नहीं है और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में उनका सिलेक्शन नहीं होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। होता क्या है बच्चे, आपने एक एग्जाम्पल आप लोगों ने सुना होगा कि एक कुआँ है और कुआँ का जो बाउंड्री होता है बच्चा, वो पत्थर का बना होता है और रस्सी से बाल्टी बांध करके कुएं से पानी निकाला जाता है। तो आप देखते होंगे जहां पर रस्सी घिसती है वहां पर जो पत्थर है ना, रस्सी से जो पत्थर घिस जाता है वो वहां पर पत्थर वो कट जाता है, यानी कि एक रस्सी जो है वो पत्थर को काट देता है। उसी तरीके से एक और एग्जाम्पल है मेरे शेर बच्चे कि पत्थर पर जब पानी गिरता है, देखिए पानी कितना सॉफ्ट है, वो पत्थर पे जो पानी गिरता है तो पत्थर टूट जाता है। तो ये कैसे पॉसिबल, ये ऐसे पॉसिबल है कि एक बार अगर हम रस्सी हम कुएं से खींचेंगे तो उससे वो पत्थर नहीं कटेगा, लेकिन बार बार वो रस्सी को खींचा जाता है और वो रस्सी जो है उस पत्थर को घिसता रहता है, तो एट the end हमको ये देखने को मिलता है कि वो पत्थर वहां पर से कट गया। और एक बूंद पानी गिरने से पत्थर नहीं टूटेगा, बार बार उसी जगह कंटिन्यूअसली जो है झरना से जो है वो पत्थर पर पानी गिरता है तो वो पत्थर टूट जाता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आप रिपीट करोगे हर चीज को, अगर आप रिपीट करोगे तो कोई भी ऐसा काम नहीं है कि आपका काम बनेगा नहीं। तो वो रस्सी बार बार रिपीटेशन चल रहा है, रिपीटेशन हो रहा है रस्सी का बार बार, तो उस रिपीटेशन की वजह से वो पत्थर कट गया। अब पत्थर के आगे रस्सी और पानी का क्या औकात है? कोई औकात नहीं। लेकिन अगर रिपीटेशन किया जा रहा है तो फिर वो पत्थर को भी काट रहा है, एक रस्सी पत्थर को भी काट दे रहा है, एक पानी पत्थर को भी तोड़ दे रहा है। तो repetition is the key of success. तो रिपीटेशन जो है वो कामयाबी का की माना गया है। तो आपको यह बताने का मकसद यह था कि अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आता तो दूसरी बार पढ़ो, अगर दूसरी बार में भी समझ में नहीं आता है तो ऐसा नहीं है कि तीसरी बार पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर तीसरी बार में भी समझ में नहीं आता है तो भैया चौथी बार में तो डेफिनेटली समझ में आएगा। तो अगर आप ये रिपीटेशन वाले मोड को अगर आप ऑन कर लेते हो ना, तो फिर आपका काम बन जाएगा और आपको वो कॉन्सेप्ट इतना बेहतरीन तरीके से समझ में आ जाएगा कि फिर आप वो भूलोगे नहीं। तो ये तरीका आप लोग ज़रूर जो है वो अप्लाई करोगे अपने पढ़ाई से रिलेटेड।